दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel talented Muslims और आज की सीरीज़ में आप दुनिया की एक मशहूर muslim scientist की कहानी सुनेंगे। दोस्तों, ज़िंदगी में हर इंसान कामयाबी की बुलंदी पर पहुंचना चाहता है, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो बुलंदी पर पहुंचने के बाद आम लोगों के लिए सोचते हों। ऐसे लोग बहुत ही कम होते हैं, लेकिन होते ज़रूर हैं। ऐसी ही एक शख्सियत हैं Hayat Sindi। Hayat Sindi कई मायनों में ख़ास हैं। बहुत ही कम औरतें ऐसी होती हैं जो मर्दों के शाना बशाना साइंस और टेक्नोलॉजी की फील्ड में काम करती हैं। ऐसी ही चुनिंदा ख़वातीन में से एक Hayat Sindi हैं। Hayat Sindi ने जो काम किया है, ऐसा विरले ही कोई करता है। उन्होंने गरीब देशों में रहने वाले लोगों के दर्द को समझा। इन इलाकों के लोगों को इलाज की सहूलत और तकनीक तक पहुंच नहीं होती है। इन देशों में बड़ी तादाद में लोग इलाज की कमी की वजह से मौत के मुंह में चले जाते हैं। Hayat Sindi ने इन लोगों को नई ज़िंदगी देने का फ़ैसला किया। इसके लिए 2007 में उन्होंने एक तंजीम की बुनियाद डाली जिसका नाम डायग्नोस्टिक्स फॉर ऑल है। इसके ज़रिए उन्होंने बहुत ही सस्ते सस्ते डिवाइस बनाने शुरू किए। ये डिवाइस गरीब देशों में बीमारी की जांच के लिए इस्तेमाल होते हैं। उन्होंने एक बायोकेमिकल सेंसर और मैग्नेटिक अकूस्टिक रेजोनेंस सेंसर बनाए। इन दोनों की मदद से बहुत ही तेज़ी से बीमारी की जांच की जा सकती है। साथ ही जांच बहुत कम पैसे यानी बहुत सस्ते में हो जाती है, जो गरीबों के लिए बहुत बड़ा वरदान है। 2011 में उन्होंने एक और तंजीम की बुनियाद डाली जिसका नाम इंस्टीट्यूट फॉर इमेजिनेशन इंजीन्यूटी यानी आईटीयू इंस्टीट्यूट है। इसका मकसद नौजवान नस्ल में साइंस और इनोवेशन को फ़रोग़ देना है। उनकी कहानी बहुत दिलचस्प है। उन्नीस सौ इक्यानवे में किसी तरह अपने परिवार के लोगों को मना लिया कि वह इंग्लैंड पढ़ने जाएंगी। उन्होंने किंग्स कॉलेज लंदन में अप्लाई किया। उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। एक साल तक तैयारी करती रहीं और अगले साल उन्हें दाखिला मिल गया। उन्होंने किंग्स कॉलेज लंदन से उन्नीस सौ पंचानवे में फार्माकोलॉजी में ग्रेजुएशन किया। उन्होंने वहाँ एलर्जी पर काम किया था, जिसके लिए उनको प्रिंसेस एनीज अवार्ड मिला था। उनकी दिलचस्प और सबक देने वाली कहानी ये है कि जब वह यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थीं तो उन्हें हेड स्कार्फ पहनने से मना किया गया, साथ ही इस्लामी अकीदा को छोड़ने का भी उन पर दबाव बनाया गया, लेकिन वह इन दबावों के आगे झुकी नहीं और अपना तालीमी सफ़र जारी रखा। 2001 ईस्वी में उन्होंने न्यूनहैम कॉलेज कैम्ब्रिज से बायोटेक्नोलॉजी में पीएचडी की। वह सऊदी अरब की पहली खातून थी जिन्हें बायोटेक्नोलॉजी की फील्ड में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में दाखिला मिला। हयात बताती हैं कि उनकी तालीम में उनके परिवार ने भरपूर मदद की। उनके वालिद ने उनका हौसला बढ़ाया। उनकी पैदाइश मक्का में हुई थी, जहां औरतों की तालीम का रिवाज नहीं था, लेकिन उनके परिवार ने कभी उनका विरोध नहीं किया। वह कहती हैं कि वह अरब के साइंटिस्ट इब्न रुश्द और अल बातनी से काफ़ी मुतासिर हुई और उनसे ही आगे बढ़ने का हौसला मिला। पीएचडी करने के सिर्फ तीन साल बाद 2013 में उन्होंने सऊदी अरब की शूरा काउंसिल में शामिल किया गया। फ़िलहाल वह इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक सऊदी अरब में काम कर रही हैं। वह बैंक के साइंस, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के हेड की सीनियर एडवाइज़र हैं। हर दिन Hayat Sindi नौजवान लड़कियों और अरब की औरतों के लिए काम करती हैं ताकि वे अपने सपनों को पूरा कर सकें। सिंधी का मानना है कि दुनिया जिन चुनौतियों का सामना कर रही हैं उनमें से कई का हल साइंस, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन में है। 2018 में उन्होंने इस बैंक का एक प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम 500 मिलियन डॉलर ट्रांसफॉर्म फंड है। इसका मकसद दुनिया के ऐसे इनोवेटर की मदद करना है जो इनोवेशन यानी कुछ नया करने की ताकत के जरिए दुनिया की तरक्की से जुड़ी चुनौतियों का हल खोजना चाहते हैं। यह गरीब देशों के लिए अपनी तरह का पहला डिजिटल हब है।
दोस्तों, इसके साथ ही हमारी यह वीडियो स्टोरी ख़त्म होती है। यह वीडियो स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट्स सबसे पहले आपको मिले। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।